रास्ट्र पिता महात्मा गांदी ने तेमनी 150 मी जन्म जहन्ती पर यूएन मा आवेला वीविद देश्न भी राथरद्य अक्रियो है शरध्यां जल्यापी। यूएन मा भारत द्वरा आयोचित गांधी विचारो आधारित विशेश कार्यक्रम मा विविद देशना रातरद्य को भागली दो हतो। दगांधी सोलर पार काने गांधी पीस कार्डनों न्यूएर्क केमपस मावली स्टेच उनिवर्सिटी खाते पेम मोधिये उद्खार्टन कर्यों। गांधी जी भारतिय थे लेकिन सिर्फ भारत के नहीं थे। आजे मंच इसका जीवन पुदाहारन है। अजे दो है। महात्मा गांधी नी 150 में जन्म जयनती नी मीते सहयुक्त राश्ट्र महासंग मां पीम मोधिनी आग्यवानी मां एक विशेज कार्यक्रम नों आयोजन कर्वा माव्य। यूएन मां गांधी विचारोनी प्रासंग इकता पर आधारी एक विशेज सेशन उपन आयोजन कर्वा माव्य। चाहे क्लाइमिट चेंज हो या फिर आतंगवाद ब्रश्टाचार हो या फिर स्वार्थ परक सामाजिक जीवन गांधी जी के सिधान हमें मानवता की रक्षा करने के लिए मार दर्सक की तरह काम करते हैं। मुझे विश्वात है कि गांधी जी का दिखाया ये रास्ता बहतर विश्व के निर्मार में पेरक सिध्ध होगा। तेना पर महत्वा पातु त्यारे रास्त्रपिता महात्मा गांधी लोकोंने केवी रेते प्रेरित करी श्रकायते सिध्धान्त में आगर वधारी रहा आता। पियम मोदिये विश्वन पड़कारों ने पहुंची वड़वा माटे गांधी दर्शन ने आजे पन प्रासंगी गणावियोतू। आज लोक तंत्र की परिभाशा का एक सिमित अर्थ रह गया है कि जनता अपनी पसंद की सरकार चुने और सरकार जनता की अपेशा के अनुसार काम करे। लेकिन मात्मा गांधी ने लोक तंत्र की असली शक्ति पर बल दिया। उन्होंने वो दिशा दिखाई जिसमें लोक शासन पर निर्भर न हो और स्वावलंबी बने। बीते पांच वर्सों में हमने पीपल्स पार्टिसिपेशन जन भागेदारी को प्रात्विक्ता दी हैं चाहे स्वच्च भारत अभियान हो डिजिटल इंडिया हो जनता अब इन अभियानों का नेत्रुत्व खुद कर रही है। नियुयोर्क विश्व विद्यालाईना परिस्तरमा गांधी पीज गार्डन नूपन उठगाटन करवा माविय। आउप्रांत संयुक्त रास्ट्रमा गांधी जीना यादमा एक टिकेट पन बाहर पाडवा माविय थी। आता के पीएम मोधी जनाब यहतु के मार्टिन के नेल्सन मंडेला हुए तेमना विचारों नुमूड महत्मां गांधी जहता। विरो रिपोर्ड दूरदर्शन समाचार अमधाबाद।